जय हिंद दोस्तों, मैं हूं लक्ष्य सिंह और आप देख रहे हैं lssinghstudypoint। आज हम जानेंगे भारत के प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो पहला है कि भारत सॉरी प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितना वर्ष का होना चाहिए? तो 25 वर्ष का होना चाहिए। संसदीय शासन प्रणाली सबसे पहले किस देश ने में लागू की गई थी? ब्रिटेन में किया गया था। भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। देखते हैं नेक्स्ट। संघीय मंत्रिमंडल की बैठक का सभा कौन करता है? तो प्राइम मिनिस्टर यानी कि प्रधानमंत्री करते हैं। प्रधानमंत्री के कार्यकाल कितने वर्ष का भी होता है? तो 5 सालों का होता है। अगला है कि प्रधानमंत्री पद से त्याग पत्र देने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? कौन थे? तो मोरारजी देसाई थे। नेक्स्ट क्या है कि सबसे अधिक समय तक प्रधानमंत्री रहने वाले कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू जी थे। 9 नंबर है कि भारतीय संविधान के अनुसार तथ्यात्मक संप्रभुता सॉरी संप्रभुता किस व्यक्ति में निहित होती है? तो प्रधानमंत्री में होती है। देखते हैं नेक्स्ट। भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? पता ही होगा, जवाहरलाल नेहरू जी थे। नेक्स्ट में क्या है कि कितने प्रधानमंत्री की मौत अपने पद पर रहते हुए हुई है? तो 3। किन किन थे? अर्थात किन किन प्रधानमंत्रियों की मौत अपने पद पर रहते हुए हुई है? तो पहले में है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। दूसरे में है आपका लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री, और तीसरे में है इंदिरा गांधी, ठीक है। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री को पद का शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति दिलाते हैं। कौन प्रधानमंत्री जिसने एक बार अपने पद से हटने के बाद दोबारा पद संभाला है? तो इंदिरा गांधी संभाली हैं। नेक्स्ट है जवाहरलाल नेहरू के बाद प्रधानमंत्री कौन बने थे? तो गुलजारी लाल नंदा थे। नेक्स्ट देखते हैं। 15वां नंबर है कि संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति किसके पास होती है? तो प्रधानमंत्री के पास होती है। नेक्स्ट है सबसे कम आयु में प्रधानमंत्री कौन बने थे? तो राजीव गांधी जी बने थे। नेक्स्ट है लोकसभा में बहुमत दल नेता कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होते हैं, प्राइम मिनिस्टर। नेक्स्ट है कौन सा प्रधानमंत्री नियुक्ति के वक्त वे किसी सदन में सदस्य नहीं थे? कौन थे? एच डी देवगौड़ा थे, गौड़ा। नेक्स्ट है किस प्रधानमंत्री ने एक भी दिन संसद नहीं है? कौन थे? चौ चरण सिंह थे, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं। 20वां नंबर है यथार्थ कार्यपालिका की समस्त सत्ता किसमें निहित होती है? तो मंत्रिपरिषद में होती है। संघीय मंत्रिपरिषद के मंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो लोकसभा के। अगला देखिए कि किसी भी सदन का सदस्य बने बिना कोई व्यक्ति मंत्री पद पर कितने दिनों तक रह सकता है? तो 6 महीनों तक ही रह सकता है। अगला है कि संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिपरिषद की नियुक्ति व पदनियुक्ति का प्रावधान होता है? तो आर्टिकल 75 यानी कि अनुच्छेद 75 में। नेक्स्ट है कि मंत्रिमंडल का गठन करने वाला कौन थे? तो केंद्रीय मंत्री होता है। देखते हैं अगला।
नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत के पहले कानूनी मंत्री कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। नेक्स्ट है, मंत्रिपरिषद के सदस्यों का शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति दिलाते हैं, अर्थात प्रेसिडेंट। भारत के मंत्रिपरिषद में अधिक सदस्य कहाँ से लाए जाते हैं? तो लोकसभा से लाए जाते हैं। अट्ठाईसवां नंबर है, स्वतंत्र भारत के पहले प्रतिरक्षा मंत्री कौन थे? सरदार पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री कौन थे? तो डॉक्टर जॉन मथाई थे। ठीक है, मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में। वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को subscribe भी जरूर करें। धन्यवाद।